हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। दोस्तों मैं यहाँ पे बात करूँगा एक ऐसा bank account के बारे में जिसका जीरो बैलेंस का आपका यहाँ पे अकाउंट खुलेगा। यहाँ पे सारा फीचर्स आप यूज़ कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पर पैसा डिपॉजिट करें, अभी डिजिटल चल रहा है। पहले आप देखते थे Post office में जाके पैसा जमा करते थे तो वो प्रोसेस भी तो होता है, लेकिन यहाँ पे और भी डिजिटल आ गया। यहाँ पे आप घर बैठे मोबाइल से यहाँ पे बैंकिंग कर सकते हैं। सिंपल चुटकियों में आप यहाँ पे IPPB मतलब कि इंडियन Post ऑफिस में आपका अकाउंट खुल सकता है। तो चलिए बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको IPPB यहाँ पे टाइप करना है। इसका मतलब होता है Indian post payment bank limited. तो देखिए यहाँ पे सेकंड नंबर पे जो आ रहा है आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पे अगर आपने इसे इंस्टॉल नहीं किया है तो इंस्टॉल कर लीजिए। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने पहले से यहाँ पे इंस्टॉल करके रखा है, तो आप यहाँ पे इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे हम ओपन में जाएंगे। जाने के बाद जो भी अलाउ है अलाउ कर दीजिए। देखिए जैसे कि यहाँ पे लोगो भी उनका आ रहा है, यहाँ पे चलिए अलाउ कर देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ डिटेल्स आ रहा है, welcome to IPPB mobile banking. अगर आपका इसमें अकाउंट है तो लॉगिन में जाएंगे, लेकिन अगर नहीं है न्यू टू बैंक तो देखिए यहाँ पे नीचे में ऑप्शन आ रहा है ओपन your account now. तो आपको यहाँ पे ओपन your account now में क्लिक करना है क्योंकि आपका अकाउंट अभी बनेगा। अब देखिए ऊपर में क्या है, आपको मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद याद रखिए ये मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आधार ओटीपी वेरीफाई होता है। तो ये श्योर कर ले कि आपका आधार कार्ड से वेरीफाई है कि नहीं लिंक। तो यहाँ पे पैन कार्ड डिटेल्स भी हम डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पे हम फिर से कंटिन्यू में चले जाएंगे। अब कंटिन्यू में जाने के बाद देखिए ये हमारे नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को वेरीफाई करना है। देखिए हमारा ओटीपी हमारा आ चुका है। तो चलिए ओटीपी हमने वेरीफाई कर दिया है। अब देखिए ये पूछ रहा है कि आपका आधार नंबर दे सकते हैं या फिर आधार वर्चुअल आईडी। तो मैं यहाँ पे आधार नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ। तो चलिए आधार नंबर जो है वो मैं डाल देता हूँ। हमने री इंटर कर दिया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ लिखा गया है, I do not have Aadhaar based OTP account with any bank और I have a give my consent for the auto for opening account through OTP. तो यहाँ पे
तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, आधार जो डिटेल्स है वो डाल दीजिए। उसके बाद दोनों में टिक कर दिया। टिक करने के बाद यहाँ पे सबमिट में हम जाएंगे। सबमिट में जाने के बाद यहाँ पे फिर से आधार से यहाँ पे वेरीफाई होगा। जैसे कि देखिए इसका ओटीपी भी हमारे पास आ गया है।
अब इसको भी वेरीफाई हम कर दिए हैं, ये हमारा आधार से वेरीफाई हो गया है। अब यहाँ पे देखिए आपने सारा कुछ वहाँ पे लगभग वन स्टेप आपने कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे भरनी पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन में चले जाएंगे। ये देखिए आधार कार्ड से फैच होके कुछ डिटेल्स यहाँ पे आ रहा है, तो जो डिटेल्स नहीं है वो डिटेल्स आप यहाँ पे भर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे डाल देते हैं मदर मेडन नेम, जो आपका माँ का जो शादी से पहले जो नाम था वो आपको डालना है। उसके बाद देखिए मदर नेम में अभी वाला नाम आप डालेंगे जो उनका शादी के बाद का जो नाम है। अगर दोनों सेम है तो दोनों सेम भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हस्बैंड और वाइफ नेम है, तो यहाँ पे आ, जैसे कि तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं अपने हस्बैंड या वाइफ का नाम अगर आप शादीशुदा है, या फिर उसे छोड़ सकते हैं क्योंकि ये मैंडेटरी नहीं है। फिर हम सेव में हम चले जाएंगे। यहाँ पे पर्सनल डिटेल हमने भर दिया है, पेन एंड कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पे है। उसके बाद देखिए ये पूछ रहा है क्या आपका कम्युनिकेशन एड्रेस सेम है जहाँ पे आधार कार्ड पे जो पता है। अगर ऐसा है तो यहाँ पे टिक ऑलरेडी पहले से है, अदरवाइज़ इसे अनटिक कर सकते हैं। फिर फॉर्म सिक्सटी आपको डिक्लेरेशन आपको यहाँ पे भरना पड़ जाएगा। लेकिन हाँ, मेरा परमानेंट एड्रेस वहीं पे है तो मैं यहाँ पे सेव में चले जाता हूँ। PAN card and communication address सब हो गया। नॉमिनीज डिटेल, नॉमिनीज डिटेल का मतलब ये है कि कल को अगर आपकी मृत्यु हो जाती है तो आपका अकाउंट किसे एक्सेस करने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको उसकी डिटेल डालनी पड़ेगी कि कल को अगर आपको कुछ हो जाता है तो आपके बाद अकाउंट होल्डर वो हो जाएगा उसका, वो एक्सेस कर सकता है। तो यहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स उसकी भरनी पड़ेगी जिसे आप नॉमिनी बना रहे हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पे इसे बाद बाद में भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे no do not wish to nominee यहाँ पे आप डाल दीजिए। फिर से मैं यहाँ पे नो में क्लिक कर देता हूँ, बाद में भर लूँगा। फिर यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन में जाएंगे। यहाँ पे देखिए कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि नेशनलिटी इंडियन, ठीक है। मटेरियल स्टेटस यहाँ पे शादीशुदा है तो शादीशुदा, नहीं है तो नहीं, यहाँ पे अनमैरिड में टिक कर देते हैं। ऑक्यूपेशन टाइप यहाँ पे डाल देते हैं, तो जो आप काम करते हैं वो आप हिसाब से आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए कि आप यहाँ पे क्या करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये क्लिक कर दिया। ग्रॉस इनकम हम यहाँ पे डाल देते हैं। उसके बाद एजुकेशनल लेवल आप जो भी आपने यहाँ पे कंप्लीट किया है वो डाल दीजिए। जैसे मेरा पोस्ट ग्रेजुएशन है, मैंने यहाँ पे डाल दिया है। Are you politically expose person, क्या आप पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन है, तो मैं यहाँ पे नो में क्लिक कर देता हूँ, फिर सेव कर देते हैं। उसके बाद अकाउंट इन्फॉर्मेशन में क्लिक करेंगे। उसके बाद रिक्वायर एन अकाउंट स्टेटमेंट, क्या आपको अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए, ज़रूरी है, तो जी हाँ चाहिए, यहाँ पे यस में मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पे अकाउंट का स्टेटमेंट कैसे चाहिए, ऑनलाइन चाहिए या फिर पोस्टल कार्ड के थ्रू चाहिए। तो अगर ऑनलाइन चाहिए तो यहाँ पे ऑनलाइन में आपको क्लिक करना है, अगर पोस्टल कार्ड के थ्रू चाहिए तो यहाँ पे पोस्टल कार्ड में आपको यहाँ पे करना है क्लिक। तो मैं यहाँ पे ऑनलाइन सेलेक्ट कर देता हूँ।
उसके बाद देखिए यहाँ पे है receive DBT in I double P account. तो यहाँ पे अगर कोई भी सब्सिडी अगर आपकी आप चाहते हैं कि यहाँ पे मंगवाना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आपको yes change mapping of DBT to I double P B account में यहाँ पे क्लिक करना है। मतलब कि इससे पहले आपका सब्सिडी किसी और अकाउंट में आ रहा था लेकिन आपको चेंज करके यहाँ पे करना है, तो यहाँ पे यस में क्लिक करना है। या फिर आप अगर नहीं चाहिए तो देखिए यहाँ पे yes I do not receive DBT in any existing. अगर आप इससे पहले कोई भी अकाउंट में अगर आपका सब्सिडी नहीं आ रहा है लेकिन आपको इसी अकाउंट में इन द फ्यूचर चाहिए तो आप यहाँ पे ऊपर वाले यस में करना है। तो यस का मतलब ये है, नीचे वाले जो सेकंड नंबर यस है उसका मतलब है कि आपका पहले से कहीं पे सब्सिडी में पैसा आ रहा था, आपको चेंज करना है, यहाँ पे मैपिंग करना है। फर्स्ट वाला जो यस है उसका मतलब ये है कि आपके कहीं पर भी सब्सिडी नहीं आता है लेकिन इन द फ्यूचर के लिए आप इसे रख सकते हो। उसके बाद नीचे में देखिए नो है, आ, तो नो में अब सिंपल सा मैं यहाँ पे नो में क्लिक कर देता हूँ, I do not want to receive DBT. उसके बाद एग्री में मैं क्लिक कर देता हूँ टर्म कंडीशन में, उसके बाद सेव में क्लिक कर देता हूँ। सारा कुछ यहाँ पे हो गया है, मैंने पूरा डिटेल्स मैंने भर दिया है पाँचों का पाँचों। अब मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे बैंकिंग ऑप्शन यहाँ पे कुछ कुछ टिक करना है जो चाहिए, जैसे कि हाँ मुझे मोबाइल बैंकिंग चाहिए, एसएमएस बैंकिंग चाहिए, मिस कॉल बैंकिंग भी चाहिए। तो दोस्तों ये बैंकिंग बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये इंडियन पोस्ट ऑफिस का है, यहाँ बहुत ही अच्छा है, आप इसे जल्द से जल्द यहाँ पे ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए सारा कुछ मैंने यहाँ पे डिटेल्स यहाँ पे डाल दिया। अब मैं इसे लास्ट कंफर्म में मैं क्लिक करूँगा। कंफर्म में क्लिक करने के बाद फिर से आधार कार्ड के थ्रू ओटीपी ऑथेंटिकेशन ये लेगा। अब देखिए फिर से मुझे ये ओटीपी डालना है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात तो ये है कि आपका आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, आपका नंबर, जो नंबर आप यहाँ पे डालेंगे। तो देखिए यहाँ पे अकाउंट हमारा यहाँ पे ओपन हो गया है। तो देखिए यहाँ पे अकाउंट क्रिएटेड सक्सेसफुली यहाँ पे आ रहा है, कस्टमर आईडी हमारा दिया गया है और bank account नंबर भी यहाँ पे हमें मिल गया है। तो यहाँ पे आ, आपको क्या करना है, customer ID, bank account number या आप कहीं पे सेव करके रख लीजिए। जैसे कि चलिए मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट यहाँ पे मैं ले लिया हूँ। उसके बाद देखिए हम गो टू होम में जाएंगे। देखिए bank account आपका यहाँ पे बन चुका है। अभी आपको क्या करना है कि लॉगिन में चले जाना है। लॉगिन में चले जाएंगे। लॉगिन में चले जाने के बाद आपको account number, customer ID, date of birth जो आधार कार्ड में जो आपका पहले से होगा, उसके बाद मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर से आपने यहाँ पे रजिस्टर किया है, तो ये सारे डिटेल्स चलिए हम यहाँ पे भर लेते हैं। उसके बाद देखिए रजिस्टर में आपको यहाँ पे करना है क्लिक। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे एम पिन सेट करना है, मतलब कि जब जब आप लॉगिन होंगे या फिर कोई भी ट्रांजैक्शन करेंगे तो ये एम पिन आपको देना होगा। तो आप सेट कर लीजिए ये एम पिन आपको क्या डालना है।
हमने एम पिन बना लिया है, फिर से हम सेट एम पिन में चले जाएंगे। जाने के बाद फिर से ये ओ टी पी से वेरीफाई होगा। उसके बाद सबमिट पे हमने क्लिक कर दिया। रजिस्टर सक्सेसफुली आपका हो गया है। अब लॉगिन में आपको यहाँ पे चले जाना है। अब देखिए आपको यहाँ पे एम पिन देना होगा जो आपने इससे पहले सेट किया था एम पिन। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं एम पिन। तो देखिए ये हमारा यहाँ पे अकाउंट यहाँ पे बिना किसी परेशानी के यहाँ पे ओपन हो गया है। जैसे देख सकते हैं अभी अकाउंट में यहाँ पे ज़ीरो रुपया बैलेंस है। आप इसका जैसे कि पैसा भी मंगवाना होगा तो आप इसे अपनी डिटेल्स दे के मंगवा सकते हैं बिना किसी परेशानी के। जैसे कि आप यहाँ पे अकाउंट डिटेल में अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे नो ट्रांजैक्शन डिटेल फ़िलहाल तो आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सर्विसेज का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे सर्विसेज के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। अगर आपको चेकबुक मंगाना है तो चेकबुक में क्लिक करेंगे, new chequebook, view chequebook status, stop chequebook payment. तो यहाँ पे ये सारा यहाँ पे आप ट्रेस कर सकते हैं। नया चेकबुक मंगाना है तो न्यू चेकबुक में आपको क्लिक करना है। User do not have any chequebook, तो यहाँ पे आप यहाँ पे चेकबुक मंगा सकते हैं। तो यहाँ पे कर देते हैं बैक। बैक करने के बाद देखिए यहाँ पे नॉमिनी से पहले हमने नहीं डाला था, यहाँ पे अपडेट भी कर सकते हैं आप, पैन कार्ड डिटेल्स भी दे सकते हैं, आधार कार्ड सीडिंग भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये सारा कुछ फैसिलिटी आपको दिया गया है। अपडेट ईमेल आईडी भी आप अपडेट यहाँ पे कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए कार्ड डिटेल्स में यहाँ पे देखिए वर्चुअल डेबिट कार्ड का ऑप्शन यहाँ पे आपका दिखा रहा है कि अभी सर्विसेज इनका अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। जैसे ही स्टार्ट होगा तो आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। कभी भी कोई भी कंप्लेन होगा तो नीचे में देखिए टोल फ्री नंबर है one double five two double nine, यहाँ पे आप कॉल कीजिए। कोई भी डिटेल्स अगर इससे रिलेटेड आपको पूछनी है तो यहाँ पे आप कॉल करके यहाँ पे पूछ सकते हैं। ओ डी पी सर्विसेज में भी आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे कि रिक्रूटिंग डिपॉजिट है, पब्लिक प्रोविज़न फंड हो गया, तो ये सारा कुछ फैसिलिटी आपको यहाँ पे मिलता है। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे आपका इंडियन पोस्ट ऑफिस का बैंक है, तो इसे आप यूज़ करें। आई होप आपको ये पसंद आएगा ये बैंक का। धीरे धीरे और भी ये अपने आप को अपडेट कर रहा है टेक्नोलॉजी के मामले में, तो और भी बहुत जो जो सुविधा आपको मिलती है अन्य बैंक में ये भी धीरे धीरे लेकर आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। सब चीज़ मैंने यहाँ पे क्लियर किया है। वीडियो अगर थोड़ा सा बड़ा बन गया है तो मैं उसके लिए आपसे माफ़ी मांगता हूँ। यहाँ पे आ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपको नमस्कार। Thank you, thanks for watching.